यदि आप चाहते हैं कि किसी भी स्त्री को पल भर में अपने प्यार में बेचैन कर दे, किसी भी स्त्री को पल भर में अपने प्यार में दीवानी बना दे, तो सिर्फ एक कपूर लेकर के आप इसको जला दीजिएगा। जैसे ही जलाइएगा अपने मन में इस मंत्र को बोल दीजिएगा जो मंत्र मैं बता रहा हूँ। फिर चमत्कार देखिएगा, जिस भी स्त्री का नाम आपने लिया है वह स्त्री आपके आगे पीछे घूमना शुरू कर देगी। वो आपसे बात करने के लिए बेचैन हो जाएगी, आपके प्यार में तड़पना शुरू कर देगी और हमेशा आपके प्यार में तड़पेगी। मेरे प्यार प्रभक्तों, आज इस वीडियो में मैं आप सभी को vashikaran का एक ऐसा विधि बताने वाला हूं जो कि एक बार के करने से ही आपका प्यार आपको मिल जाएगा, आपका प्यार आपसे बात करने लगेगा। और ये जो vashikaran करना है सिर्फ एक कपूर लेकर के करना है, कपूर को जलाना है, अपने प्यार का नाम लेना है, इस मंत्र को बोलना है, इसके ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना है। मेरे प्यार पर भक्तों, बहुत सारे लोगों का समस्या होता है कि उनका प्यार वो जिसको भी चाहते हैं वो प्यार बात नहीं करता है, नफरत करता है या छोड़कर चला गया है, किसी और से प्यार करने लगा है या प्यार दूर बैठा हुआ है लेकिन पास आने की नाम नहीं लेता है। तो आप क्या कीजिएगा, सिर्फ एक कपूर लेकर के घर बैठे बैठे ही उस प्यार के नाम से, उस स्त्री के नाम से इस कपूर को जला दीजिएगा। जैसे ही जलाइएगा आप घर बैठे बैठे, उस समय जैसे ही इस मंत्र को बोलिएगा, ये मंत्र अपना असर दिखाना शुरू करेगा और वह स्त्री खुद ब खुद आपके प्यार में दीवानी होकर आपके पास आ जाएगी। ना चाहने के बाद भी बार बार आपके पास फोन करेगी, आपसे बातें करेगी, 24 घंटे आपके प्यार में डूबी हुई रहेगी। मेरे प्यार भक्तों, प्रेमी प्रेमिका में प्यार बढ़ाने की जब बात आती है या वैवाहिक जीवन को खुशहाल बनाने की बात आती है तो vashikaran विद्या का प्रयोग किया जाता है। आइए बताते हैं कि कैसे इस vashikaran टोटका को करना है और कैसे अपने प्यार को अपने मुट्ठी में करना है, कैसे अपने प्यार को अपने काबू में करना है। देखिएगा, उसके पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि हम जितने उड़ाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। सिर्फ एक कपूर, सिर्फ एक कपूर जलाना है और जलाते समय इस मंत्र को बोलना है, आपका प्यार आपके लिए टरपेगा। कौन सा मंत्र है, कैसे जलाना है, आइए बताते हैं। सबसे पहले इतना सारा जो कपूर है इसको हम साइड में रख देते हैं, इसका कोई काम नहीं है, सिर्फ एक कपूर आपको लेना है। देखते रहिए कैसे हम इस vashikaran टोटका को कर रहे हैं। जैसे जैसे हम बता रहे हैं वैसे आपको ये टोटका करना है अपने प्यार के लिए, vashikaran करना है अपने प्यार के लिए, उस स्त्री के लिए जिसको वश में करना चाहते हैं। फिर चमत्कार देखिएगा, वह स्त्री आपको पाने के लिए हमेशा बेचैन हो जाएगी, वह स्त्री आपके बगैर नहीं रह पाएगी, पल पल आपके लिए तड़पेगी और आपके प्यार में दीवानी बन के आपके आगे पीछे घूमेगी। कैसे करना है आइए बताते हैं। देखिएगा मेरे प्यार पर भक्तों, ये बहुत ही शक्तिशाली vashikaran टोटका है, इसलिए मैं आपसे विनती करूंगा कि इस vashikaran टोटका को किसी गलत व्यक्ति के हाथ में नहीं जाने दीजिएगा।
चलिए, जैसे ही कपूर आप ले लीजिएगा, इसको किसी बर्तन पे रख दीजिएगा, ठीक है ना, किसी भी बर्तन पे रख दीजिएगा, चाहे वो स्टील का हो या तांबे या पीतल के बर्तन हो। उस बर्तन पे रखने के बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। आप थोड़ी सी मात्रा में लाल धागा लीजिएगा। क्या कीजिएगा, लाल धागा। क्या करना है, ध्यान से देखिएगा, थोड़ी सी मात्रा में लाल धागा लेना है। जैसे कि ये लाल धागा है, हम इस लाल धागे को ले लेते हैं। बहुत सारे लोग बोलेंगे कि लाल धागा कितना लेना है, कैसे लेना है, तो ये जो हाथ में बांधा जाता है, मौली होता है, इसको भी ले सकते हैं। इस धागे को लेने के बाद में सबसे पहले आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। इस प्रकार से मोड़ देंगे थोड़ी सी मात्रा में, और जिसको भी पाना चाहते हैं उसका नाम लेकर के आपको क्या करना है, इसमें तीन गांठ लगाना है। सबसे पहले एक बार इस पे गांठ लगा दिए, उस स्त्री का नाम बोल लेंगे जिसको वश में करना चाहते हैं। एक हो दोबारा लगाते हैं, इस प्रकार से लगाएंगे गांठ, इस प्रकार से दो, यानी कि दोबारा हो गया। इस प्रकार से अब फिर तीसरा करना है, दोबारा हो गया। यानी कि जब जब हम गांठ लगाएंगे उतना बार आपको अपने प्यार का नाम लेकर के, उस स्त्री का नाम लेकर के इस पे फूंक लगाना है। अब करना कुछ नहीं है, बस ये जो धागा है इसको यहाँ पे रखना है बर्तन के पास में, ठीक है ना, इस बर्तन के पास में रखना है और इसी बर्तन पे आपको कपूर रख करके जलाना है। चमत्कार देखिएगा कैसे vashikaran टोटका हो रहा है, कैसे आपका प्यार आपके लिए बेचैन हो जाएगा, आपके बगैर नहीं रह पाएगा। इस कपूर को हम यहाँ पे रख देंगे बीचों बीच में। अब करना क्या है कि आपका प्यार आपके तरफ खींचा हुआ चला आए। यदि आप जिसको चाहते हैं, जिस स्त्री को चाहते हैं, जिससे प्यार करते हैं और उसको पता भी नहीं है कि आप उससे प्यार करते हैं और आप चाहते हैं कि वह स्त्री ही खुद आकर आपसे बात करे पहले, तो आप इस vashikaran टोटका को ज़रूर कीजिएगा। सिर्फ एक कपूर से ही आपका प्यार आपको मिल जाएगा, मेरा वादा है। बस करने की देरी है, आपका प्यार आपके बगैर नहीं रह पाएगा। आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। इस कपूर को लेकर के आपको क्या करना है, इस प्रकार से जला देना। लेकिन जलाने से पहले मैं आप सभी को एक बात बता दूं कि ये जो vashikaran टोटका आप कर रहे हैं, पूरब दिशा और दक्षिण दिशा के कोण की तरफ घूम करके आपको बैठना है। कहाँ बैठना है? पूरब और दक्षिण, दक्षिण दिशा के कोण के तरफ घूम करके बैठना है, क्योंकि उस दिशा में vashikaran की देवी बसती है। और जैसे ही इस vashikaran को कीजिएगा, ये vashikaran अपना असर दिखाएगा और आपके प्यार के दिल में, उस स्त्री के दिल में आपके लिए इतना मोहब्बत पैदा कर देगा कि वह स्त्री आपको पाने के लिए सबको छोड़कर आपके पास आ जाएगी, आपके पास फ़ोन करने लगेगी, बार-बार आपसे बातें करेगी, यानी कि आपके ही बारे में सोचेगी, आपके अलावा ना किसी को देखेगी, ना किसी और से बात करेगी। देखिए, कपूर को सबसे पहले जलाना है इस प्रकार से, सॉरी पहले जला लेते हैं इस प्रकार से। कपूर को क्या करना है, जलाना है। कपूर को जैसे ही जलाइएगा, सॉरी यहाँ पे कपूर को जैसे ही जला दीजिएगा, आप क्या कीजिएगा ध्यान से देखिएगा। कपूर को जलाने के बाद में ध्यान देना है आपको कि ये जो लाल धागा है इसी बर्तन पे रहना चाहिए, ठीक है ना। और कपूर को क्या करना है, अपने सामने इस प्रकार से रख देना है। रखने के बाद में कपूर जब जलेगा तो आपको क्या करना है, इस कपूर के जलते हुए लव की तरफ आपको देखना है, बार बार लगातार देखना है। और देखते देखते आपको क्या करना है, उस स्त्री का नाम एक सौ इक्यावन बार बोलना है, अपना नाम एक सौ इक्यावन बार बोलना है और उसका चेहरा अपने मन में बसाए रखना है। उसके बाद में इस धागे को उठा लेना है और इसके आरी आरी इस प्रकार से आपको क्या करना है, घुमाना है। इसके आरी आरी इसको घुमाना है इस लाल धागे को। जैसे ही घुमाते रहिएगा जब तक ये, ये कपूर जलेगा जब तक आपको घुमाते रहना है। और जैसे ही ये पूरा जल जाएगा उसके बाद में क्या करना है आइए बताते हैं। बस आपका काम हो गया, अब आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं, अब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आपका काम हो गया। आप देखिए कैसे वो स्त्री आपको पाने के लिए एकदम बेचैन हो जाएगी और वो खुद चलकर आपके पास आएगी, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। कैसे करना है ध्यान से देखिएगा। आप इसे भुता भी सकते हैं, ठीक है ना। जैसे कि हम भुता रहे हैं, आपको भुताना नहीं है, हम आपको समझाने के लिए भुता रहे हैं। जैसे ही पूरा हो जाएगा आप क्या कीजिएगा, इस लाल धागे को लेकर के आप उसी समय अपने दाहिने हाथ में बांध लीजिएगा या इसको अपने गले में बांध लीजिएगा। लेकिन बांधते समय उस स्त्री का नाम जरूर लीजिएगा, स्त्री का नाम सात बार लीजिएगा, अपना नाम सात बार लीजिएगा। और इसको अपने दाहिने हाथ में या गले में बांध करके सिर्फ एक बार उस स्त्री के सामने, उस प्यार के सामने आपको जाना है और कोशिश करना है कि इस धागे को आपको उसको दिखाना है जानबूझ करके, लेकिन आपको उससे बात नहीं करना है। जैसे ही वो देख लेगी आपके गले में या आपके हाथ में, उसी समय से उस स्त्री के दिल में आपके लिए मोहब्बत पैदा हो जाएगा। वह स्त्री आपके प्यार में तड़पना शुरू कर देगी। लेकिन उसके पहले इस मंत्र को बोलना जरूरी होगा। इस मंत्र को सुन लीजिए। ये जो मंत्र है, इस मंत्र को आप उसी समय जब आप इस धागे को दिखा रहे हैं अपने प्यार को, उसी समय इस मंत्र को बोलना है। मंत्र सुन लीजिए। ओम काम कामाख्या देवी अमोकी मैं वस्मनाए वस्मनाए स्वाहा। इस मंत्र को बोलना है। इस मंत्र में अमुकी के जगह पे उसी स्त्री का नाम बोलना है जिस स्त्री को अपने प्यार में तड़पाना चाहते हैं, अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं, या उस पुरुष का नाम बोलना है जिसको दीवाना बनाना चाहते हैं। इस मंत्र को सिर्फ 108 बार बोलना है और इसको एकदम जानबूझ करके उस प्यार को दिखाना है, उस स्त्री को दिखाना है।
मैं वादा करता हूँ, मेरा वादा है आपसे, सिर्फ एक से दो घंटे के भीतर में ही ये vashikaran मंत्र अपना असर दिखाएगा और आपके प्यार के दिल में आपके लिए मोहब्बत पैदा कर देगा और वह स्त्री ना चाहने के बाद भी आपके पीछे पीछे आएगी, आपसे प्यार करेगी, आपसे बातें करेगी, आपके बगैर नहीं रह पाएगी। मेरे प्यार पर भक्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल घंटी को जरूर दबाइएगा ताकि हम जितने उड़ाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।